तो वहीं शिमला में बीते दिन कैबिनेट बैठक की एक बैठक बुलाई गई है। आपको बता दें कि जिसकी अध्यक्षता मुख्यमंत्री jairam thakur ने की है। इस दौरान कैबिनेट ने कई अहम फैसले लिए। मंत्रिमंडल की बैठक में दंत चिकित्सा अधिकारियों के 104 पद सृजित कर अनुबंध के आधार पर भरने का निर्णय लिया गया। इनमें से 50 प्रतिशत पद हिमाचल प्रदेश लोक सेवा आयोग के माध्यम से भरे जाएंगे और 50 प्रतिशत पद बैच आधार पर भरे जाएंगे। आपको बता दें कि बैठक में राज्य के विभिन्न हिस्सों से आयुष विभाग के तहत 22 होम्योपैथिक स्वास्थ्य केंद्र खोलने और इन केंद्रों के प्रबंधन के लिए होम्योपैथिक चिकित्सा अधिकारियों के 22 पदों को भरने का भी निर्णय ले लिया गया है। मंत्रिमंडल ने पंचायती राज विभाग में तकनीकी सहायकों के एक नवसृजित पदों और रिक्त पदों को कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर के माध्यम से भरने की स्वीकृति प्रदान की है।
मंत्रिमंडल ने हिमाचल प्रदेश में अपने हॉस्पिटल्स में 104 पद मेडिकल ऑफिसर्स डेंटल के कंट्रैक्ट बेसिस पर भरने का को मंजूरी प्रदान की है, जिसमें 50% बैच वाइज और 50% डायरेक्ट रिक्रूटमेंट से भरे जाएंगे। काफ़ी अरसे बाद जो है ये डेंटल डॉक्टरों की जो है भर्ती सरकारी हॉस्पिटल्स में की जा रही है। इसके अलावा 22 homeopathy health centres AYUSH department के अंतर्गत खोले जाएंगे, जिसके लिए 22 ही पद होम्योपैथी मेडिकल ऑफिसर्स के सृजित किए गए हैं।
तो देखिए, 104 दंत चिकित्सा अधिकारी सृजित करने को मंजूरी है। पंचायती राज विभाग में तकनीकी सहायक नियुक्त होंगे। एचपीपीएससी से भरे जाएंगे 50% और पद। उड़ानें शुरू करने के लिए समझौता ज्ञापन के मसौदे को मंजूरी मिली है। एनएचएम अनुबंध कर्मियों को छठे वेतन आयोग के अनुसार वेतन मिलेगा। धारा चांदना और खुलेगा नया प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र। नागरिक अस्पताल 100 बिस्तरों से सुदृढ़ होगा। तो कई अहम निर्णय इस बैठक में लिए गए हैं। आपको बता दें कि कैबिनेट बैठक का आयोजन किया गया था। उड़ान समझौते ज्ञापन के मसौदे को भी मंजूरी मिल गई है। साथ ही साथ आपको यह भी जानकारी दे दें कि CM Jairam की अध्यक्षता में यह बैठक हुई थी। काफी अहम यह बैठक मानी गई है।
दंत चिकित्सा अधिकारियों को सीएम का ये बड़ा तोहफा मिला है। आपको ये भी बता दें कि एनएचएम कर्मियों को अनुबंध वेतनमान की मंजूरी हो गई है। साथ ही साथ उड़ान समझौते ज्ञापन के मसौदे को भी मंजूरी मिली है। तो कई तरीके के यहाँ पर बातचीत थी जिन पर आज गहनता से चर्चा हुई है और कई प्रस्तावों को पास किया गया है। दंत चिकित्सा अधिकारियों को दिवाली से पहले ये बड़ा तोहफा मिल गया है। आपको बता दें कि एनएचएम कर्मियों को अनुबंध वेतनमान की भी मंजूरी हो गई है। साथ ही साथ उड़ान समझौते ज्ञापन के मसौदे को भी मंजूरी मिली है। तो इस वक्त की ये बड़ी खबर है, अहम जानकारी से हम आपको अपडेट करा रहे हैं। मुख्यमंत्री jairam thakur की अध्यक्षता में इस बैठक का आयोजन किया गया था और काफी महत्वपूर्ण ये बैठक है क्योंकि आने वाले समय में चुनाव है, उससे पहले ही ये बैठक कई मायनों से अहम मानी जा रही है। तो इस वक्त की ये बड़ी जानकारी।